पूर्व सीएम उमा भारती द्वारा शराबबंदी को लेकर मुखर होने पर कांग्रेस ने सियासी चुटकी ली। कांग्रेस ने कहा कि प्रदेश में शराबबंदी को लेकर पहले भाजपा को एक राय बनानी होगी। कांग्रेस ने उमा भारती के बयान को डिकोड करते हुए कहा कि उमा भारती सीएम शिवराज सिंह चौहान और प्रदेश भाजपा अध्यक्ष वीडी शर्मा को अगर संत मान रही है तो उमा भारती को स्पष्ट करना चाहिए कि संतों के राज में फिर वह कौन उस्ताद हैं जो प्रदेश में शराब बिकवाने के समर्थन में हैं। कांग्रेस ने कहा कि उमा भारती साध्वी है, इसलिए वह खुलकर शराबबंदी को लेकर आंदोलन करने की चेतावनी दे रही है, जबकि भोपाल की सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर भी एक साध्वी है और वह दवा की तरह शराब का सेवन करने के लिए लोगों को सलाह दे रही है। कांग्रेस के मीडिया विभाग के महामंत्री के के मिश्रा ने कहा कि अगर उमा भारती शराबबंदी को लेकर आंदोलन करती है तो मैं व्यक्तिगत तौर पर उस आंदोलन में शामिल रहूँगा। VINDHYA KIRAN के लिए डेस्क की रिपोर्ट।
उमा भारती जी इस प्रदेश की बड़ी नेता हैं। जो लोग आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार के मुखिया बनकर आनंद ले रहे हैं, उन्हें सत्ता की चाबी सौंपने वाली उमा भारती जी ही हैं। और यदि वो शराबबंदी को लेकर आंदोलन करने की बात कह रही हैं, यह बात सही है कि वो तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख दिए जा रही हैं, मगर उनकी बात पर विश्वास कर लिया जाए तो 14 फरवरी के बाद वो शराबबंदी को लेकर यदि इस प्रदेश में कुछ करती हैं तो इस सामाजिक बुराई को खत्म करने के लिए व्यक्तिगत तौर पर मैं खुद आदरणीय उमा दीदी के उस आंदोलन में शिरकत करूँगा। और उन्होंने यह भी कहा है आज कि शिवराज सिंह जी गृहस्थ होकर भी संत हैं, वीडी शर्मा जी भी संत हैं, उनके संगठन महामंत्री जी जो हैं वो संघ के प्रचारक हैं। तो ये संत और संघ के प्रचारकों के राज्य में शराब बिकवा कौन रहा है? आदरणीय उमा भारती जी साध्वी हैं, वो शराबबंदी का विरोध कर रही हैं। दूसरी एक फर्जी साध्वी हैं, भोपाल की सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर जी, वे कह रहे हैं कि शराब दवा के रूप में ली जाए तो कोई बुराई नहीं है। तो कम से कम भारतीय जनता पार्टी एक मत पर शराबबंदी को लेकर सामने होगी तो उसका चरित्र सामने आएगा, अन्यथा ये मिली जुली कुश्ती के रूप में शराबबंदी का विक्रय जो सरकार कर रही है उस पर सरकार की ही मुहर साबित होगी।